प्यारे बच्चों, यह वीडियो कक्षा छह के लिए है। संस्कृत कल्प पाठ्य पुस्तक के वीडियो के इस भाग में आज हम लोग नवम पाठ के पाठ वर्णन को जानेंगे। इसके पहले पाठ एक से पाठ आठ तक का वीडियो पाठ वर्णन का मैंने पहले ही डाला हुआ है और इन सभी अध्यायों के प्रश्नोत्तर भी वीडियो के रूप में डाले हुए हैं। इस पाठ में तृतीया विभक्ति और पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। थोड़ा संक्षिप्त वर्णन तृतीया विभक्ति और पंचमी विभक्ति पर जाने, क्योंकि जो शब्द इसमें बोल्ड में लिखे गए हैं, वह सभी, उन सभी शब्दों में या तो तृतीया विभक्ति का प्रयोग है या पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। तृतीया विभक्ति अर्थात जिसे करण कारक के नाम से जानते हैं। जब कर्ता किसी साधन या माध्यम के द्वारा किसी काम को करता है तो जिस साधन या माध्यम के द्वारा काम को किया जाता है, उस साधन या माध्यम को करण कारक का शब्द कहते हैं और उसमें तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। पुल्लिंग के शब्दों में एन आभ्याम अय की मात, की मात्रा लगाई जाती है और स्त्रीलिंग के शब्दों में, के शब्दों में अया आभ्याम आभिः की मात्रा लगाई जाती है। नपुंसकलिंग में पुल्लिंग की तरह ही समान विभक्ति लगती है, एन आभ्याम अय। इसलिए जो भी शब्द उसमें लगते हैं, उसमें जैसे बालक अगर लगा है तो उसमें बालकेन द्विवचन में बालकाभ्याम और बहुवचन में बालकय। अगर बालिका शब्द होगा तो बालिकया द्विवचन में बालिकाभ्याम और बहुवचन में बालिका भी। अगर पुस्तक कहेंगे तो एक वचन में पुस्तकेन, द्विवचन में पुस्तकाभ्याम और बहुवचन में पुस्तक। क्योंकि तृतीया से सप्तमी तक वह अकारांत नपुंसकलिंग में वह पुल्लिंग के समान होता है। तो इस प्रकार से यानी यह तृतीया विभक्ति का प्रयोग जो है माध्यम या साधन को बतलाने के लिए किया जाता है। यहाँ पर इस पाठ में माध्यम या साधन के लिए द्विवचन के, एक वचन के और कुछ जगहों पर बहुवचन के भी शब्दों का प्रयोग किया गया है। इसके पश्चात जो पंचमी विभक्ति है वो उसे अपादान कारक के नाम से जानते हैं। पंचमी विभक्ति की स्थिति होती है जब वाक्य में कर्ता किसी खास स्थान, जगह या किसी वस्तु से अलग होता है तो जिस स्थान, जगह या वस्तु से वह अलग होता है उसके साथ उसका अलगाव या वियोग की स्थिति उत्पन्न होती है। तो उससे बिछुड़ने की स्थिति के कारण से जिससे वह अलग होता है उसके साथ पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है और उस पंचमी विभक्ति को हिंदी में अपादान कारक के नाम से जानते हैं।
उसकी विभक्तियाँ पुल्लिंग में होती हैं, जो उसका सूत्र है विभक्ति सूत्र, आत आभ्याम एभ्य। और स्त्रीलिंग में आयाह आभ्याम आभ्य। और नपुंसक लिंग में पुल्लिंग की तरह आत आभ्याम एभ्य। यह सूत्र है तीनों का और इस प्रकार के सूत्रों से बने हुए शब्द यहाँ पर इस पाठ में दिए गए हैं। आइए इस पाठ के वर्णन को जानते हैं जिसमें उदाहरण दिया हुआ है और उन उदाहरणों के अनुसार से हम लोग उसके हिंदी अर्थों को भी समझेंगे। इस पाठ का शीर्षक है मम पाठशाला, अर्थात मेरा विद्यालय। हम अपने विद्यालय में किस प्रकार से पढ़ते हैं, क्या-क्या करते हैं और किस किस प्रकार के के कार्य करते हैं और पाठशाला में पढ़ने से हम किस प्रकार अच्छे नागरिक बनते हैं, इन सारी बातों की जानकारियाँ यहाँ पर संस्कृत में समझाई गई हैं। तो इसका पहला वाक्य है, ऐसा मम पाठशाला अस्ति, अर्थात यह मेरा विद्यालय है। पुल्लिंग में कहते हैं मेरा विद्यालय, अगर स्त्रीलिंग में कहते हैं पाठशाला अगर लिखेंगे तो कहते हैं यह मेरी पाठशाला है, क्योंकि पाठशाला स्त्रीलिंग का शब्द है। ऐसा मम पाठशाला अस्ति, यह मेरे, यह मेरा विद्यालय है। अत्र वयम नियमेन पठामः लिखामः क्रीडामः च। यहाँ हम लोग नियम से पढ़ते हैं, लिखते हैं और खेलते हैं। यह हम लोग के लिए ही तीनों क्रिया का प्रयोग किया गया है। नियम से, नियमेन, नियम, नियम से पढ़ते हैं, नियम से लिखते हैं और नियम से खेलते भी हैं। हर एक का सेपरेट समय होता है, उसके अनुसार से हम लोग यहाँ पर नियम से सारे कार्य करते हैं। उसके बाद है, सर्वे छात्रा प्रातः गृहात् पाठशालां गच्छन्ति। सभी छात्र सुबह घर से विद्यालय जाते हैं। गृहात घर से विद्यालय जाते हैं। इसमें गृहात में पंचमी विभक्ति लगाई गई है, नियमेन में तृतीया विभक्ति है। नियम के अनुसार से तो नियम से, तो नियम माध्यम है तो नियमेन है। तो इस प्रकार से है, अत्र वयम नियमेन पठामः लिखामः क्रीडामः च। यहाँ हम लोग नियम से पढ़ते हैं, लिखते हैं और खेलते हैं। कोई भी शब्द हो, संज्ञा शब्द हो या क्रिया हो, अगर दो, दो शब्द है उसके पश्चात च लगाया जाता है, तीन शब्द है तो उन सभी के पश्चात भी च लगाया जाता है, तो वह च उन दो के बाद तीसरे स्थान पर आता है, इसलिए यहाँ पर पढ़ते हैं, लिखते हैं और खेलते हैं होगा।
सर्वे छात्रा प्रातः गृहात् विद्यालयं गच्छन्ति। घर को छोड़कर आते हैं, घर से अलग होकर आते हैं, इसलिए गृहात है, गृहात घर से विद्यालय जाते हैं। हम्म, गच्छन्ति जाते हैं। इसके बाद है ते तत्र अध्यापकेभ्यः पठन्ति। वहाँ वे, हाँ, वे सब ते तत्र, वे सब वहाँ अध्यापकों से पढ़ते हैं, यानी सभी शिक्षक पढ़ाते हैं तो इसलिए अध्यापकों से वहाँ वहाँ वे सब पढ़ते हैं। वे सब वहाँ अध्यापकों से पढ़ते हैं। तेषां वार्तां कर्णाभ्याम ध्यानेन शृण्वन्ति। उनके कथन को कानों से ध्यान से सुनते हैं। कर्णाभ्याम दो कानों से और ध्यान से, इन दोनों में तृतीया विभक्ति का प्रयोग है। वार्ता मतलब कथन, उनके द्वारा उनके द्वारा कहे गए वक्तव्य को, वक्तव्य नहीं समझेंगे तो कथन यानी बोले गए बात को कथन कहते हैं, उसी को वार्ता वार्ता कहा जाता है। तो तेषां वार्तां कर्णाभ्याम ध्यानेन शृण्वन्ति, उनके कथन उनके कथन को कानों से ध्यान से सुनते हैं। ते सर्वे अध्यापकस्य वार्तां कलमेन लिखन्ति। वे लोग सभी अध्यापक के कथ, अध्यापक के कथन को कलम कलम से लिखते हैं। यानी वे सभी हम्म वे लोग सभी, तो सर्वे है तो वे लोग सभी अध्यापक के कथन को कलम से लिखते हैं। ते सर्वे अध्यापकस्य वार्तां कलमेन लिखन्ति। इसके बाद दूसरा स्टेंजा में है, ते श्यामपटात् अभ्यास कार्यम पुस्तिकायाम हस्तेन लिखन्ति। श्यामपटात, श्यामपट यानी कि श्यामपट भी कह सकते हैं, इसे हिंदी में ब्लैक बोर्ड लिखा जाता है, ब्लैक बोर्ड कहते हैं। तो वे सब ब्लैक बोर्ड से, श्यामपटात ब्लैक बोर्ड से अभ्यास कार्य, अभ्यास कार्य जो एक्सरसाइज कहते हैं, अभ्यास कार्य, एक्सरसाइज वर्क को अभ्यास कार्य कहा जाता है। तो अभ्यास कार्य ही लिखेंगे, हिंदी का शब्द है। अभ्यास कार्य को उत्तर पुस्तिका में यानी पुस्तिका में यानी कॉपी में हम्म, हाथ से लिखते हैं। वे सब ब्लैक बोर्ड से अभ्यास कार्य को कॉपी में हाथ से लिखते हैं। दूरदर्शन कक्षे ते नेत्राभ्याम पाठान पश्यन्ति। दूरदर्शन कक्षे, दूरदर्शन कक्ष में यानी कि उसे अंग्रेजी में स्मार्ट क्लास कहा जाता है, जो विद्यालय में देखने और सुनने के लिए होता है और उससे मनोरंजन भी होता है, उसमें हम अध्यायों को भी देखते हैं। तो यहाँ पर वह उसी दूरदर्शन कक्ष के बारे में बतलाया गया है। तो दूरदर्शन कक्षे ते नेत्राभ्याम पाठान पश्यन्ति।
हाँ दूरदर्शन कक्ष में यानी कि स्मार्ट क्लास में वे सब आँखों से अध्यायों को देखते हैं। छात्राः संगणक यंत्रेण अपि ज्ञानं विन्दन्ति। छात्रगण यानी सभी छात्र कंप्यूटर से भी संग, संगणक यंत्रेण यानी कंप्यूटर से हाँ कंप्यूटर से भी ज्ञान पाते हैं, विंदंती पाते हैं। इसके पश्चात है अस्माकं प्राचार्य यदा कदा निरीक्षणाय कक्षायाः बहिः तिष्ठति। हमारे प्रधानाचार्य यानी हमारे प्रिंसिपल यदा कदा यानी जब कभी हम्म, हमारे प्रधानाचार्य जब कभी निरीक्षणाय मतलब जांच के जांच करने के लिए कि कक्षा में किस प्रकार पढ़ाई हो रही है इसकी जांच के लिए तो उसे निरीक्षणाय कहते हैं। निरीक्षण करने के लिए हमारे प्रधानाचार्य जब कभी निरीक्षण करने के लिए कहेंगे या नहीं तो जांच करने के लिए कक्षा के बाहर यानी वर्ग के बाहर खड़े रहते हैं, यानी सुनते हैं कि किस प्रकार से पढ़ाया जा रहा है। उसी के बारे में है अस्मा अस्माकं प्राचार्य यदा कदा निरीक्षणाय कक्षायाः बहिः तिष्ठति। हमारे प्रधानाचार्य जब कभी जांच करने के लिए कक्षा के बाहर खड़े रहते हैं। खेल कालांशे वयं कक्षायाः बहिः क्रीड़ा क्षेत्रं गच्छामः। खेल कालांश में यानी खेल की घंटी में हम लोग कक्षा के बाहर खेल के मैदान में जाते हैं। तत्र पादकंदुकेन च क्रीडामः, तथा वहाँ फुटबॉल से खेलते हैं। अहम अपि बालकैः सह इतः ततः धावामि क्रीडामि च। मैं भी लड़कों के साथ, अहम अपि मैं भी लड़कों के साथ, बालकैः सह तृतीया विभक्ति बहुवचन, लड़कों के साथ सह के योग में तृतीया विभक्ति, तो अहम अपि बालकैः सह इतः ततः यानी इधर उधर धावामि क्रीडामि च दौड़ता हूँ और खेलता हूँ। मैं भी लड़कों के साथ इधर उधर दौड़ता हूँ और खेलता हूँ। इसके बाद तीसरा स्टेंजा में है छात्राः क्रीड़ा क्षेत्रात् पुस्तकालयं गत्वा पुस्तकेभ्यः ज्ञानं विन्दन्ति। छात्र छात्रगण यानी सभी छात्र खेल के मैदान से लाइब्रेरी जाकर यानी पुस्तकालय जाकर यानी लाइब्रेरी जाकर किताबों से ज्ञान पाते हैं।
पुस्तकेभ्यः किताबों से <coughs> ज्ञान पाते हैं। पंचमी विभक्ति बहुवचन पुस्तकेभ्यः किताबों से ज्ञान पाते हैं, जिससे पाया जाता है उसमें पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। क्योंकि ज्ञान यहाँ किताबों से पाया जा रहा है इसलिए पुस्तकेभ्यः है। क्री हाँ क्रीड़ा क्षेत्रात यानी खेल के मैदान से, खेल के मैदान को छोड़कर आते हैं इसलिए अलग होकर, तो क्रीड़ा क्षे क्रीड़ा क्षेत्रात पुस्तकालयम गत्वा लाइब्रेरी जाकर, हाँ पुस्तकेभ्यः यानी किताबों से ज्ञानम विन्दन्ति, ज्ञान पाते हैं। तो इसका हिंदी इस, प्र, इस प्रकार से हुआ, सभी छात्र खेल के मैदान से लाइब्रेरी जाकर किताबों से ज्ञान पाते हैं। तत्र सर्वे पुस्तकानि ध्यानेन पठन्ति, वहाँ सभी किताबों को ध्यान से पढ़ते हैं। यानी तत्र वहाँ सभी, सभी छात्र, सर्वे छात्र के लिए कहा गया है, सर्वे पुस्तकानि सभी किताबों को ध्यानेन ध्यान से पठन्ति पढ़ते हैं। वहाँ सभी किताबों को ध्यान से पढ़ते हैं। वयम परिश्रमं कुर्मः, हम लोग मेहनत करते हैं। यतः परिश्रमात् बिना सफलता न भवति, क्योंकि मेहनत के बिना सफलता नहीं होती है, अर्थात परिश्रम के बिना सफलता नहीं मिलती है। वयम परिश्रमं कुर्मः, हम सभी मेहनत करते हैं। यतः क्योंकि परिश्रमात् बिना सफलता न भवति, मेहनत के बिना सफलता नहीं होती है, अर्थात सफलता नहीं मिलती है। विद्यायाः विना जीवनम निरर्थकम भवति, विद्या के बिना जीवन निरर्थक होता है, अर्थात जीवन बेकार होता है। बेकार को निरर्थक कहते हैं, तो जीवन बेकार होता है या निरर्थक भी कह सकते हैं, निरर्थक होता है बिना अर्थ का। पाठशालायां पठनेन वयम अनुशासिताः व्यवहार कुशलाः च भवामः। विद्यालय में पढ़ने से, पठन पठ धातु शब्द है, लेकिन उसमें अन की मात्रा लगाने के बाद वह संज्ञा शब्द हो जाता है और उसमें विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो यह पठन कार्य जैसे कहते हैं वही है पठनेन। पठनेन वयम अनुशासिता व्यवहार कुशला च भवामः। विद्यालय में पढ़ने से हम सब अनुशासित और व्यवहार में कुशल होते हैं। व्यवहार कुशला व्यवहार में कुशल होते हैं। अध्ययनेन एव जनाः श्रेष्ठाः नागरिकाः भवन्ति।
अध्ययन से ही, अध्ययन अध्ययनेन एव, अध्ययन से ही लोग श्रेष्ठ यानी सबसे अच्छे नागरिक होते हैं। अध्ययन से ही, इसलिए हमें अध्ययन करना चाहिए। तो वही है अध्ययन यानी स्टडी करना को अध्ययन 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 से ही लोग सबसे अच्छे नागरिक होते हैं। अध्ययन एव जनाः श्रेष्ठाः नागरिकाः भवन्ति। अपराह्न काले सर्वाणि कार्याणि कृत्वा छात्राः पाठशालायाः बसयानेन द्विचक्रिकया च गृहम् आगच्छन्ति। अर्थात अपराह्न काल में, अपराह्न काल दोपहर के बाद के समय में सभी कार्यों को करके, यानी सभी कामों को करके, सर्वाणि कार्याणि कृत्वा सभी कामों को करके छात्रगण, छात्रा, छात्रगण यानी सभी छात्र पाठशालाया विद्यालय से बस यानेन बस से यानी बस के द्वारा और साइकिल से घर आते हैं। अपराह्न काले सर्वाणि कार्याणि कृत्वा छात्राः पाठशालाया बसयानेन द्विचक्रिकया च गृहम् आगच्छन्ति। दोपहर के बाद के समय में सभी कामों को करके सभी छात्र विद्यालय से बस के द्वारा और साइकिल से घर आते हैं। यह था इस पाठ का पाठ वर्णन। इसका, इसके प्रश्नोत्तर को हल करने का प्रयास करें। या यहाँ पर जो भी बोल्ड में लिखा हुआ है ध्यान देंगे, वे वे सभी शब्द तृतीया और पंचमी विभक्ति के हैं। जैसे नियमेन, गृहात, अध्यापकेभ्य, कर्णाभ्याम, ध्यानेन, कलमेन, श्याम पटात एक वचन है यहाँ पर, हस्तेन इसमें भी एक वचन है, यहाँ पंचमी विभक्ति, यहाँ तृतीया विभक्ति, नेत्राभ्याम आंखों से यहाँ पर भी तृतीया विभक्ति द्विवचन, संगणक यंत्रेण तृतीया विभक्ति एक वचन, कक्षाया पंचमी विभक्ति एक वचन, यहाँ पर भी कक्षाया पंचमी विभक्ति एक वचन, पादकंदुकेन तृतीया विभक्ति एक वचन, बालकः तृतीया विभक्ति बहुवचन, पुस्तके पुस्तकेभ्यः है इसमें पंचमी विभक्ति बहुवचन, क्रीड़ा क्षेत्रात् पंचमी विभक्ति एक वचन, ध्यानेन तृतीया विभक्ति एक वचन, परिश्रमात् पंचमी विभक्ति एक वचन, विद्याया स्त्रीलिंग शब्द पंचमी विभक्ति एक वचन, पठनेन पढ़ने से तृतीया विभक्ति एक वचन, अध्ययनेन अध्ययन से यानी तृतीया विभक्ति एक वचन, पाठशालाया पंचमी विभक्ति एक वचन, स्त्रीलिंग शब्द। बस यानेन, बस से तृतीया विभक्ति एक वचन। द्विचक्री कयाह कयाह यहाँ पर भी तृतीया विभक्ति एक वचन। इस प्रकार से इसमें, इस पाठ में तृतीया विभक्ति और पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। इन शब्दार्थों को बोलकर पढ़कर याद करें, अभ्यास के प्रश्नोत्तरों को हल करें। अपनी सुविधा के अनुसार से इस पाठ के पाठ वर्णन को ध्यान से सुने और लिखकर याद करें। धन्यवाद।